हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पर। एक बार फिर से आपके लिए एक और इंटरेस्टिंग सी वीडियो लेकर के आए हैं जो कि इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप कॉस्ट पढ़ रहे हैं या फिर कोई भी बजटिंग का चैप्टर पढ़ रहे हैं तो उसमें आपका ये टॉपिक जो है इंक्लूड है और वहाँ पे आपके लिए इसका एक क्वेश्चन एग्जाम में आराम से बन सकता है। तो चलिए स्टार्ट करें। उससे पहले अगर आपने नहीं किया है अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब, तो फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बने हुए छोटे से बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जितने भी फ्यूचर में हम वीडियोज़ अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन जो है आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है वो है क्लासिफिकेशन ऑफ बजट, यानी जो हमारा बजट होता है, यानी फ्यूचर में हमारा कितना एक्सपेंसेस होने वाला है उसका जो एक जो है एस्टिमेशन हम बना करके रखते हैं, जिसको हम बजट कहते हैं, उसका कितने टाइप के हो सकते हैं या कैसे कैसे उसका क्लासिफिकेशन किया जाता है वो इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो यहाँ पे क्लासिफिकेशन ऑफ बजट हमने तीन प्रकार से किया है। पहला ऑन टाइम, यानी टाइम को ध्यान में रखते हुए कितने प्रकार के आपके जो है बजट बन सकते हैं। दूसरा ऑन फंक्शन, फंक्शन यानी कि आपका अलग-अलग जो फंक्शन होता है, परचेज फंक्शन हो गया, एक तरीके से जो भी अलग-अलग फंक्शन होता है आपके बिजनेस में, उस फंक्शन को ध्यान में रखते हुए आपके कितने बजट बन सकते हैं। Third, third one is your on flexibility, flexibility के बेस पे आपके कितने बजट बन सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें ऑन टाइम के ऊपर जो है उसको ध्यान में देखते हैं, उसको देख करके कितने टाइप के बजट बनते हैं उसको बारे में डिस्कस करते हैं। So classification according to time, यानी कि टाइम को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे आपके जो बजट है वो है long term budget, short term budget and current budget. Long term budget ऐसा बजट होता है जो कि एक लंबे समय के लिए बनाया जाता है, जो कि डिज़ाइन किया जाता है और वहाँ पे जो टाइम होता है वो जनरली क्या होता है, पाँच से दस साल तक के बीच का या फिर उससे भी ज़्यादा हो सकता है। तो जब आप कोई बजट बनाते हो फॉर लॉन्ग टर्म पीरियड, तो जो कि लॉन्ग टर्म का मतलब है कि पाँच से दस साल तक का जो है यहाँ पे अगर आप जनरली पीरियड ले रहे हो तो उसको कहा जाएगा long term budget. Short term budget जो है, शॉर्ट टर्म बजट वो बजट होता है जो कि प्रिपेयर किया जाता है जिसका पीरियड यानी जिसका जो टाइम है वो लेस देन फाइव ईयर्स होता है, उसको कहा जाता है short term budget. Next is your current budget. Current budget यानी कि ऐसा बजट जो आप प्रिपेयर करते हो सिर्फ एक हफ्ते के लिए, एक महीने के लिए या एक क्वार्टर के लिए, जो कि जो, थो, थोड़ा सा और छोटा जो है टाइम पीरियड होता है। यानी आज की सोचो कल की ज़्यादा चिंता मत करो या फिर कल तक की सोचो परसों की मत करो, तो वो टाइम पीरियड आप बिजनेस में लेते हो, जैसे एक हफ्ता, एक महीना या एक क्वार्टर, एक इतना छोटा सा जो समय पीरियड होता है उसको ध्यान में रखते हुए अगर आप बजट बनाओगे so that is your current budget. तो ये थे आपके टाइम के बेस के ऊपर, जिसमें हमने डिस्कस किया long term, short term and current. Long term में जहाँ पे आपका जो टाइम पीरियड होता है वो एक लंबा होता है, पाँच से दस साल का। वहीं पे जो शॉर्ट टर्म पीरियड है वहाँ पे जो आपका टाइम पीरियड होता है वो होता है पाँच साल तक का। और जहाँ पे आपका करंट पीरियड है वहाँ पे जो टाइम पीरियड होता है that is about your one month, one week और मे बी वन क्वार्टर। तो इस तरीके से आपका करंट बजट बनता है।
और ये आपके टाइम के बेसिस के बजट है। Now let's come to the classification according to function. Function को बेस में रखते हुए जो क्लासिफिकेशन की गई है वो किस प्रकार से है। सेल्स का बजट, प्रोडक्शन का budget, cost of production budget, purchase budget, research budget, capital expenditure budget, cash budget, master budget and goes on. यहाँ पे जो आपके फंक्शन के बेस पे होते हैं इसमें और भी ऐड हो सकते हैं। जो आपके एंटरप्राइजेस है उसमें कितने फंक्शंस हो रहे हैं, जैसे कोई फंक्शन है जिसमें सिर्फ और सिर्फ जो है मैन्युफैक्चरिंग का काम हो रहा है और उसको बेचा जा रहा है, या फिर दूसरे कोई कंपनी है, दूसरे कोई एंटरप्राइजेस है जहाँ से बाहर से रॉ मटेरियल लाया जा रहा है या बना बनाया फाइनल गुड्स भी लाया जा रहा है और रॉ मटेरियल को फाइनल गुड्स में कन्वर्ट करके जो फाइनल गुड भी लाए गए हैं उसको भी साथ में बेच रहे हैं। तो यानी कि यहाँ पे ट्रेडिंग भी हो रहा है, मैन्युफैक्चरिंग भी हो रहा है। तो उनके जैसे जैसे एंटरप्राइजेस की सुविधा होगी, जैसे जैसे एंटरप्राइजेस का सारा काम होगा उसके अकॉर्डिंग बजट is budget बनते बन जाते हैं। तो जितने ज़्यादा फंक्शन उतने ज़्यादा उसके बेसिस पे बजट बन जाएगा। तो यहाँ पे जो पहला बजट है that is your sale budget. Sale budget क्या होता है? It is this is the most important budget on which all other budget are based. इसी के ऊपर आपके सारे बजट बेस होते हैं। जैसे कि आपने सेल बजट बना लिया तो sale manager is responsible for preparation and execution of the budget. यहाँ पे जो सेल्स मैनेजर होता है वो इसके जो सेल बजट सेल बजट होता है इसका प्रिपरेशन कराता है और जो बजट बनाया गया है उसको एग्जीक्यूट कराता है। The budget forecast total sale in terms of quantity, value, item, periods, its area etcetera. अब यहाँ पे जो बजट होता है इसमें क्या फोरकास्ट किया जाता है कि कितना टोटल सेल किया जाएगा, कितनी क्वांटिटी की जाएगी, कितना प्राइस होगा, कितने आइटम बेचे जाएंगे, कितने समय में बेचे जाएंगे और किस किस एरिया में बेचे जाएंगे, जैसे एक शहर में या दूसरे शहर में। अब इसी के ऊपर आपके दूसरे बजट कैसे जो है निर्भर करते हैं। आपने जो है सेल बजट बना लिया, आपको सौ क्वांटिटी बेचनी है, आपने पिछले समय तक जो है पचास पचास क्वांटिटी ही बेची हुई थी, अब आपने सेल बजट बनाया है कि सौ क्वांटिटी बेचनी है, तो हवा में तो आएंगे नहीं कि भूख फूक भूख मारी और हाथ वाथ घुमाया और आ गए आपके हाथ में जो है जो प्रोडक्ट और फिर आपने बेच दिए। उसके लिए आपके प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को उतना प्रोड्यूस करना पड़ेगा और प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को प्रोड्यूस करना है तो उसके लिए परचेजिंग डिपार्टमेंट को उतना रॉ मटेरियल खरीदना पड़ेगा, अकाउंट्स डिपार्टमेंट को उतना पैसा लाना पड़ेगा कि कहाँ से पैसा लाए, कहाँ से मैनेज करे। जो आपका फाइनेंस डिपार्टमेंट है उसको जो है उसके बारे में सोचना पड़ेगा कि लोन उठाना है या फिर आपका जो है इक्विटी करनी है, क्या करना है। तो सेल के ऊपर आपके बेसिकली सारे बजट जो है यहाँ पे निर्भर कर जाते हैं। Next is your production budget. अब आपका सेल आपने डिसाइड कर लिया, अब बजट बनता है production budget. The budget is basically based on sale budget. ये जो है सेल बजट के ऊपर बेस होता है। क्यों? क्योंकि जितना सेल करने के लिए प्रोडक्ट चाहिए उतना आपको बनाना पड़ेगा, प्रोड्यूस करना पड़ेगा। So it forecasts quantity of production in terms of term, uh, in terms of item, periods, area, etc. The work manager is responsible for the preparation and execution of this budget.
Next is cost of production budget. अब सीओ जो आपका प्रोडक्शन बन रहा है उसका कितना कॉस्ट होने वाला है, इसका भी बजट बनेगा। It forecast the cost of production कि कितना प्रोडक्शन का कॉस्ट होने वाला है। Separate budget are prepared for different element of cost such as direct material budget, direct labour, direct factory overhead budgets. अब यहाँ पे क्या है, एक तरीके से आपका जो है सेपरेट बजट बनता है। क्यों? क्योंकि आपका जो है डिफरेंट एलिमेंट्स जो है आपके कॉस्ट के उसके लिए, जैसे आपके डायरेक्ट मटीरियल हो गया, डायरेक्ट लेबर बजट हो गया, फैक्ट्री ओवरहेड बजट हो गया, for this purpose. Purchase budget, the budget forecast the quantity and value of purchase required for production की प्रोडक्शन के लिए कितना आपको परचेजिंग रिक्वायर्ड है उसके लिए आप ये परचेज बजट बनाते हो। Next is your research budget. Research budget यानी कि ये बजट जो है रिलेट होता है आपके रिसर्च वर्क से लेकर के। Research work to be done for improvement in quality की जो आपके प्रोडक्ट्स क्वालिटी को इंप्रूव करना है या आपके प्रोडक्ट्स की क्वालिटी को इंप्रूव करना है तो उसके लिए आपको रिसर्च करना पड़ेगा, या फिर नया प्रोडक्ट बनाना है तो उसके लिए रिसर्च करना पड़ेगा और उसके लिए जो है रिसर्च बजट बनाया जाता है। कैपिटल एक्सपेंडिचर बजट यानी कैपिटल एक्सपेंडिचर ऐसा यानी जिस जैसे कैपिटल ऐसे की चीज़ें आपको खरीदनी है या कुछ ऐसी चीज़ें आपको खरीदनी है जैसे मशीनरी हो गई या कुछ ये सब चीज़ें हो गई जिसका आप लॉन्ग टर्म तक फ़ायदा उठाने वाले हो और अपने बिजनेस में उसको यूज़ करने वाले हो। So capital expenditure budget, the budget provides a guidance regarding the amount of capital that may be required for procurement of capital asset during the budget period. Cash budget कि कितना कैश आपको चाहिए। The budget is the forecast of a cash position for a specific duration of time कि एक टाइम के बाद आपका क्या कैश का पोजीशन होगा for different time period. It state that state the estimation amount of cash receipt and cash payment and the likely balance of cash in hand at the end of the different period कि कितना आपको जो है एस्टिमेशन में कितना अमाउंट मिल जाएगा कैश का, कितना आपके हाथ से जाने वाला है और at the end of a specific period कितना आपके पास कैश का जो है बच के रहेगा। मास्टर बजट यानी कि सबके पापा जी, जिसमें सब कुछ इन्वॉल्व हो जाता है। The summary, it is a summary budget, ये एक तरीके से समरी बजट होता है जिसमें आपके सारे फंक्शन के बजट जो है इसमें इन्वॉल्व कर दिए जाते हैं और एक तरीके से कैप्सूल फॉर्म में आपके पास ये मास्टर बजट आ जाता है। It interprets different function budget and covers within its range the preparation of projected income statement and projected balance sheet. ठीक है, इस तरीके से आपका जो है ये मास्टर बजट बन के आता है। Next is your according to flexibility, यानी कि एक होता है ऐसा बजट कि भाई मैंने कह दिया ना, मतलब कह दिया, बस बात खत्म, अनुशासन, परंपरा और आपका ये जो है ये हमारा सिद्धांत है, हम इसमें बदलाव नहीं करेंगे। एक हमारे शाहरुख खान जी कि भैया सिचुएशन बदल रही है तो हमें भी बदलना पड़ेगा। तो the thing is, एक है फिक्स्ड पर्सन, एक है फ्लेक्सिबल पर्सन, कि अगर लोग बदल रहे हैं, उनकी फीलिंग्स बदल रही है तो चीज़ें भी बदलेंगी। तो उसी तरह अगर चीज़ें खर्चे बदल रहे हैं, रिक्वायरमेंट बिजनेस की बदल रही है तो बजट में भी चेंज करना पड़ेगा। और एक बजट है नहीं नहीं हमारे ज़माने में हम इतने रुपए का इतना सामान लेते थे और आज भी लेंगे, तो वो क्या है फिक्स्ड बजट कि हम इतने में ही करेंगे। तो यहाँ पे क्लासिफिकेशन अकॉर्डिंग टू फ्लेक्सिबिलिटी, तो यहाँ पे दो टाइप की है, first one is fixed and second one is your flexible. When we talk about the fixed one, the budget prepared on the basis of standards और a fixed level of activity is called fixed budget. जहाँ पे एक जो है स्टैंडर्ड जो पिछला था या जो भी आपने तय किया हुआ था उसके बेस पे जब आप बजट प्रिपेयर कर लेते हो तो वो आपका हो जाता है fixed budget.
And a fixed level of activity is called a fixed budget. It does not change with the change in the level of activity. जैसे जैसे एक्टिविटी में चेंज होता है उसके तहत जो है इसमें चेंजेस नहीं आते। If the output and sales do not fluctuate from year to year और if an accurate prediction of the same may be made a fixed budget can be prepared. अब, अब ये फिक्स्ड बजट कहाँ कहाँ आपका सूटेबल होगा? ऐसी जगह जहाँ पे जो है सेल आपकी चेंज नहीं हो रही है या फिर आपका जो है सेल वो में चेंजेस आते ही नहीं है साल दर साल, तो उसके लिए आप ये चूज़ कर सकते हो। या फिर आपका जो प्रिडिक्शन है वो इतना एक्यूरेट होता है कि आप उसमें इसको यूज़ कर सकते हो कि हाँ आपका सेल का प्रिडिक्शन जो भी आपने डिसाइड किया है, प्रिडिक्ट किया है, उतना ही होगा, आपको पूरा विश्वास है तो फिर आप इसको यूज़ कर सकते हो। But next one is a flexible. A budget designed in a manner so as to give the budget cost of any level of activity is termed as flexible budget. यहाँ पे, अ, जो है such a budget is prepared after considering the fixed and variable elements of cost and the change that may be expected for each item at various level of operations. So ये था आपका आज का वीडियो। देखिए फ्लेक्सिबल बजट में क्या बताया गया है कि आपका सारे जो फिक्स्ड एंड वेरिएबल एलिमेंट है कॉस्ट के, आपने जो है उसको ध्यान में रखते हुए ये बजट बनाया है और अगर साथ में उसका जो वेरिएशन आने वाला है वो भी आपका जो है एक एक्सपेक्टेड आपने रख लिया है, उसके बाद आपने ये बजट आप बनाते हो कि उसमें फ्लेक्सिबिलिटी रहे। So that's it for today guys. आज हमने डिस्कस किया अबाउट द टाइप्स ऑफ या क्लासिफिकेशन ऑफ बजट, जहाँ पे आपके जो है बजट के क्लासिफिकेशन हुए हैं on the basis of time, on the basis of your function and on the basis of your flexibility. So आज के वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care of yourself and take care of your health and do not forget to subscribe the channel and please please hit the bell icon ताकि जितने भी फ्यूचर में वीडियोस अपलोड होंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाएगा।